चुनाव व्यवस्ता हो। 1950 से लेकर आठ तक हमारे चुनाव आयोग ने अपनी सारसत्ता को साबित किया है। सभिधान निर्माताउं द्वारा दिखाई गई आस्ता की गरिमा निरंतर भणाई है। भारत दुनिया के उन देशों में से एक है जहां चुनाव आयोग लोगों को नोटिस जारी कर सकता है। अधिकारियों का ट्रांसपर कर सकता है। ऐसी शक्तियां कई लोगतांतरिक देशों के चुनाव आयोग के पास भी नहीं है। इसलिए भारत का चुनाव आयोग हमारी चुनाव प्रक्रिया बहुत से देशों के लिए एक बेंचमार्क की तरह है। आज Association of World Election Bodies के चैर्मेन के तौर पर भारत विश्व के कई देशों को अपने अनुभवों का लाग दे रहा है। ये भी भहुत संतोस की बात है कि भारत की हर समयधानिक संस्ता ने हमेशा चुनाव आयोग की गरिमा की दक्षा की है। चाहे कोई भी राजनितिक दल हो उसने हमेशा चुनाव आयोग के आदेश का पानन किया है। हमारी अदालतों ने भी सुप्रीम कौट तक हर किसे ने चुनाव आयोग को हमेशा अपना समर्खन दिया है। उन्होंने इस सुनिश्चित किया है कि चुनाव आयोग के आदेशों के पानन में चुनाव की प्रक्रिया में कहीं कोई बाधा ना आये। साथियों आज इस कारकम में जुड़े आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो फर्स टाइम वोटर से हैं या जिनोंने हाली में अपने को वोटिंग के लिए एन्रोल किया है। ऐसे लोगों को ये पता भी नहीं होगा कि पुराने दिनों में अलग-अलग उमिद्वारों के नाम के अलग-अलग रंग के बक्से होते थे जिन में लोग अपना मतदान करते थे। पहले आम चनाव में यही हुआ था प्रत्येग मतपिटी अलग-अलग रंग की थी और उस पर उमिद्वार का नाम और पार्टी का चिन्न था। उस दोर से निकल कर आज भारत में इवी एम की मदद से मतदान होता है। एक समय था जम्बत्दान के बाद वोटों की गिंती कई कई दिनों पर होती थी। लेकिन इवी एम की विजवस है अब कुछी घंटों में। झाल